यहाँ पर हमने इसे इंटीग्रेट करना है एंड ऑलरेडी मैंने इसको I equals to करके लिख दिया है। सबसे पहले हम पुट करेंगे ई एक्स को टी, because हमें फिर बहुत सिंप्लीफाइड फॉर्म में आ जाएगा। तो ई एक्स डी एक्स हो जाएगा डी टी, तो जो इंटीग्रल है ये बन जाएगा। अब ये ई एक्स डी एक्स, ठीक है ना। तो फिलहाल यहाँ पे वन लिख देते हैं और one plus t two plus t d t हम यहाँ पे लिख देते हैं। तो जो ई एक्स डी एक्स ये है, इसको हमने डी टी लिख दिया है और ये ए एक्स की जगह पे टी। यहाँ तक सब क्लियर है। अब इस इसे हमने सेपरेट करना है और यहाँ पे हम हेल्प लेंगे पार्शियल फ्रैक्शन की। तो one upon one plus t times two plus t, ये हम लिखेंगे a upon one plus t plus b upon two plus t. तो ये हो जाएगा a times two plus t plus b times one plus t upon one plus t times two plus t. ठीक है, यहाँ तक। अब लेफ्ट हैंड में ये है, राइट हैंड में ये है, तो डिनोमिनेटर हटा देते हैं, हमें मिलेगा one equals to a times two plus t plus b times one plus t. अब यहाँ पे देखो, अगर हम वन प्लस टी को ज़ीरो रखते हैं पार्शियल फ्रैक्शन में, I am sure आपने ये, आपको ये पता होगा कि दो तरह से हम यहाँ पे ए एंड बी की वैल्यूज़ फाइंड कर सकते हैं। एक तो इस इसको मल्टीप्लाई करके कॉफिशिएंट्स इक्वेट करो, और या फिर एक बारी हम वन प्लस टी को ज़ीरो रखेंगे और एक बारी टू प्लस टी को ज़ीरो रखेंगे। तो वन प्लस टी को जब हम ज़ीरो रखते हैं तो टी माइनस वन आ जाता है, तो वो हम यहाँ पे लिखेंगे put t equals to minus one. अब ऐसा हमने क्यों किया आप समझ जाएंगे। तो ये वन है, one equals to a two minus one, t minus one है और ये ज़ीरो हो गया है, है ना। वन प्लस टी ज़ीरो है तो ये चीज़ ज़ीरो हो गई है, है ना। वन प्लस टी ज़ीरो है तभी तो टी माइनस वन आया, तो टी माइनस वन है यानी ये चीज़ ज़ीरो है, और इससे आराम से ए मिल जाएगा। तो one equals to a times one यानी जो ए है ये वन आ चुका है। दूसरा यहाँ पर हम पुट करेंगे टू प्लस टी को ज़ीरो यानी टी माइनस टू पुट करेंगे, तो लेफ्ट हैंड में तो वन ही है, वो तो नहीं चेंज होगा, और यहाँ पर ये चीज़ ज़ीरो हो जाएगी because two plus t zero लिया था हमने, और ये हो जाएगा बी वन माइनस टू यानी ये माइनस बी हो जाएगा, तो बी है माइनस वन। ठीक है, तो जो इंटीग्रल है ये बन जाएगा अब देखो हमारे पास जो ये क्वेश्चन था इसको हमने इस तरह से लिखा और इसको हमने इस तरह से लिखा है। तो ए एंड बी की वैल्यू को पुट करेंगे हम यहाँ पर, तो ये हो जाएगा ए है वन यानी one upon one plus t plus b है माइनस वन तो minus one upon two plus t d t. अब ये बड़ा इजीली इंटीग्रेट हो जाएगा, ये सीधे लॉग में आ जाएगा लॉग वन प्लस टी और ये माइनस आएगा minus log two plus t plus c और ये हो जाएगा log one plus t upon two plus t plus c. और टी क्या है, ई पावर एक्स, तो वो वापस पुट कर देंगे हम और ये हो जाएगा log one plus e x upon two plus e x. ठीक है, ये हमारा आंसर आ चुका है। आपके मन में प्रश्न उठ रहा होगा कि यहाँ पर मोड क्यों नहीं लगा है, ऊपर तो मोड लगाया मैंने। देखो यहाँ पे मोड इसलिए नहीं लगाया है because ये चीज़ कभी भी नेगेटिव नहीं हो सकती है। ई एक्स हमेशा पॉजिटिव होता है, हमेशा एंड हमेशा ई एक्स पॉजिटिव होगा, तो ऊपर भी पॉजिटिव नीचे भी पॉजिटिव, ये पूरा पॉजिटिव है, ये कभी नेगेटिव होगा नहीं, इसलिए मोड लगाने की यहाँ पे आवश्यकता नहीं है। ठीक है।